है गाज अभी हम लोग देखेंगे क्लेविकल क्लेविकल के भारे में हम लोग पूरा सारा कुछ देखेंगे साइड डिटर्मिनेशन फीचर्स और एटेच्मेंट तो पहले हम लोग इसका साइड डिटर्मिनेशन देखते हैं क्लेविकल में होता क्या चीजी क्लेविकल में ए यह हम लोगों का यह जो curved path में जा रहा है वो curved path को हम लोग soft बोलते हैं ठीक है soft is divisible into the lateral part 1 by 3rd and the medial part 2 by 3rd ठीक है the lateral 1 third of the soft is flat flat from the above downward from the above downward ठीक है it has two border anterior border and posterior border ठीक है अब वो मैं बताता हूँ कैसे गया दोगो पहले तो यह हम लोगों का end होगा हम लोगों का दो end है जिसमें हम लोग acromial end बोलते हैं इसको और इसको हम लोग external end बोलते हैं ठीक है external end बोलेंगे acromial end होगिया external end होगिया और यह जो होगिया यह हम लोगों का क्या ची हो जाएगा यह हम लोगों का lateral 1 by 3rd होगिया लेट्रल आटों ता वह हम लोगों का इना होता है जो मेडियल आटों मत Chief होता है और हम लोगों का सुलेंट्रिकल टक होता है और हम लोग इसे वह लोग कfeltें समझ मेगा रहा है? वो soft बोलेंगा फिर इधर से soft ठीक है जो अब हम लोगों का जो soft होगा वो उसमें हम लोगों का convex forward रहेगा medial end पर ठीक है convex forward medial end 2 by 3rd और concave forward रहेगा lateral end 1 by 3rd concave forward lateral end 1 by 3rd ठीक है convex forward medial end 2 by 3rd हो गया soft ठीक है इतना clear है अब इसमें आता है कि हम लोग external end बोल दिये और इसको acromial end बोल दिये तब हम लोग आगे चल करके joint अगर इसका पूरा देखा जाए तो देखो यह होता है आप लोगों का sternum ठीक है यहाँ पे आप लोगों का sternum होता है और sternum में noches होते हैं ठीक है तो यह जो हम लोगों का यहाँ से जो clavicle joint होता है यह ऐसे समझ लो की कुछ टेड़ा मेड़ा बना रहा हूँ शिर्फ समझना समझना important है यहाँ पर यह होगी आप लोगों का clavicle joint करता है noches के साथ sternum noches बोलते हैं ठीक है और supra sternum noches बोलेंगे supra sternum noches को बोलते हैं जहाँ पर हम लोगों का intraclavicular ligament joint होता है supra external space से जिसके कारण यह जैसे मान एक clavicle है और यह clavicle है और बीच में हम लोगों का sternum है इस दोनों के बीच में clavicle को वहाँ पर बनाई रखने के लिए intraclavicular ligament होता है ठीक है फिर हम लोग यहां पर क्या बोल रहे है यह जो है हम लोगों का κया सब्शंद होगा यह हम लोगों का external end होगा जो की हम लोगों का sternum से जोइंट होगा और इस joint को हम लोग क्या से बोलेंगे external clavicular joint और यहां पर हम लोगों का اس scapula रहेगा इसे acromioclavicular joint ठीक है इतना समय में आगे आप लोगों का attachment यह होगी आप इसके आगे हम लोग आएंगे shaft पढ़ेंगे तो shaft में हम लोग इतना पता दिया आप लोगों का कि lateral one third of the shaft जो होता है वो flat होता है ठीक है lateral one by third end अभी इधर medial two by third of the shaft जो होता है rounded होता है और यहां पे चार surfaces होता है ठीक है posterior surface जो होता है smooth होता है superior surface rough होता है आप लोगों का जो कि medial part में होता है और inferior surface आप लोगों का oval expression पे रहता है ठीक है तो और anterior surface convex forward convex forward और इधर मैंने बता दिया कि lateral one third shaft होता है जो कि two surface तो shaft और हम लोग lateral and medial lens अच्छे से देखेंगे ये तुसरी basic था attachment मतलम attachment भी अभी कुछ नहीं बता है उपर-उपर से बता दिया कि ऐसे ऐसे हो था बागी का feature संब्लग बात में देखेंगे next lecture में और एक बात और important है जो कि clinical का चीज है lateral one by third or medial two by third के यह जहाँ पर joint होता है junction joint होता है यह होगे lateral one by third और यह medial two by third हो गया पीच में point between these two end यहाँ पर आप लोगोगोगा सबसे weakest point होता है जो कि गिरने के उपर out stage में आप लोगोगा fracture होता है यह point सबसे easily fracture हो जाएगा because it is the weakest point of the clavicle bone तो यह चीज हो गया बाकी एक वर फिर से revision करवा देता हूँ आप लोगों को मैं कैसे क्या क्या था तो पहले हम लोगों का पहले हम लोगों ने देगा कि दो end हो गया दो end हम लोगों का acromial end हो गया फिर external end हो गया acromial lateral one by third end और medial two by third जो curved पात होगा shaft is slightly curved so that it is convex forward in its medial two by third and concave forward in its lateral one by third तेगा lateral end जो हो गया हम लोगों का flat and the medial end is large and quadri lateral तेगा इतना समझ मागया फिर हम लोगों ने देखा कि sternum हो गया यह हम लोगों का sternum यह जो हो गया यहाँ पे center में मैने brium sternum जो कि हम लोगों का sternum के साथ जो clavical रहेगा वो end हम लोगों का external end होगा medial two by third जो कि joint होगा हम लोगों का sternum के साथ और इस joint को हम लोगों sternoclavicular joint बोलेंगे clear है और हम लोगों का यहाँ से kepula से joint आएगा कौन सा acromial end lateral one by third तो हम लोग इसको acromioclavicular joint बोलेंगे ठीक है और यह जो दोनो clavical के बीच में intraclavicular ligament to be observed in supra sternal नोच यह जो हो गया यह नोच supra sternal नोच हो गया ठीक है supra sternal नोच हो गया जो कि यह क्या करेगा यह आप लोगों का intraclavicular ligament hold करेगा दोनों का दोनो clavical coat ठीक है समझ में आगया और इसको हम लोग यह जो gap है इसको हम लोग supra sternal नोच भी बोलते हैं ठीक है यह था आप लोगों का basic fund आप अब बाकी हम लोग इसमें attachment देखेंगे कि fibrous capsule क्या होता articular disc के अचही होता है interclavicular ligament के चही होता है यह medial end में आएगा ठीक है joint capsule आप लोगों का lateral end में होता है फिर lateral one third of shaft देखेंगे जहाँ पर हम लोगों का deltoid देखिएगा जो की anterior border से निकलेगा deltoid muscle और posterior border से हम लोगों का निकलेगा trapezius muscle ठीक है insertion to the trapezius muscle फिर हम लोग conoid tubercle जो trapezoid होगा यहाँ पर आप लोगों को trapezium reach दीखने मिलेगा और यह को नामे conoid tubercle ठीक है यह आप लोगों देखना फिर medial two third medial two third में आजाएंगे तो medial two third में pectoralis measure आएगा जो की interior surface gives origin to clavicular head clavicular head of the sternocleidomastoid यहाँ से आप लोगों को sternocleidomastoid मिलेगा clear है फिर oval shape impression आएगा जोहाँ किसे हम लोगो costoclavicular ligament देखेंगे हम लोग इसी तरह करके sternocleidomastoid muscles फिर clavicle कतम हो जाएगा और फिर मैं notes देजूँ आप लोगों को यह पूरा है notes clavicle करके उपर लो इतना पढ़ लो इसके बाहर कुछ भी नहीं है इतना इनफ है thanks